तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाला है ही हीरो की नई वाई क्योंकि एक्स्ट्रीम स्टेट एडिशन आई वी है जो कि यहां पर आप 160R के नाम सी इसे जानते हैं वैसे इसमें 160R का इंजन आ जाता है यहां पर अगर आप देखें तो यह बहुत ही न मैट ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन के हिसाब से इसे बनाया गया है है यहां पर अगर आप देखें तो यह निगें, अे और यहां परमको मैट ब्लैक का जो है, यूरी मैट ब्लैक की नहीं ख़रे का सकते हैं तो ऐसे कॉम देखें इसका स्टीकरिंग, और बाडिए पैनल्स एस भाइक में आप देखे ते यहां पर आपको फ्रेंट में डिस्क के साथ साथ ABS की रिंग मिल जाती है जोकि मैं आपको यहां से अभी फिलाल दिखा देता हूं हीड लाइट आपको यहां पर LED की मिल जाती है जो इसके DRL's जाएं वह भी आपको LED की मिल जाते हैं इंडिकेटर जो है इसमें बहुत ही प्यारा दिये गए हैं जो कि LED की ही हैं और यहां पर आपको बहुत ही बेसी से सस्मिंशन मिल जाते हैं जो कि अभी तक फिलाल हमेशा से आते आ रहा है इसी साथ अगर इसका अलॉय देखें तो फ्रेंड का अलॉय का अलॉय काफी ब्यूर ना लगे तो वो अभी तक इसमें लगाया नहीं गया है सिंगन हार्न का यहां पर आपको सेट अप मिल जाता है और अगर मैं आपको दिखाओं तो ABS की रिंग तो यहां पर है लेकिन ABS का जो मॉडम है वो आपको यहां पर देखने को मिल जाता है इस बाइक में आपको स्विचे से वो काफी प्रिमियम है मुझे यहां पर जो है सौफनेस काफी अच्छी लगी हां यह बास तच है कि हिरो ने अपने इन बाइकों में इंप्रूमेंट किया है स्विचे से अंदर तो आपको जो क्लिक किया वाज वो काफी अच्छी सुनाई दे जाती है इसी आते हैं चैन का डिजाइन देख लिए साड़ी गार्ड का डिजाइन देख लिए वो कुछ इस तरीके से आपको जहने को मिल जाएगा फुटेश्ट यहां पर दोनों ही ऐलॉय के रहेंगे ऐलॉय यानी ऐलुमिनियम के रहेंगे और सीट को निकालने के लिए आपको यहां आरफ के देखने को मिल जाएंगे रियर में भी आपको डिस्क देखने को मिल जाएगी जो कि मैं अभी आपको यहां से दिखा देता हूं कम्री ने ग्रेब हैंडल के नाम पर यहां पर आपको छोटी सी एक स्पेस दी है जिसके थुरू आप इस बाइक को थोड़ा बहुत यहां बहां मूब कर सकते हैं जो कि यहां पर दिया गया है बाकी इसमें आपको टेल लाइट एलीडी की मिल जाती है और जो इसके इंडिकेटर्स हैं वह भी आपको एलीडी के ही देखने को मिल जाते है इस बाइक का अगर पीछे से टायर के वाइडनेस को देखने तो वह क तो पुछ बहुत सकते हैं, मैं फिलाय सिंगल बैरल शीयद बोल रहा हूं। बाकि अंदर की ओर आप देखें, तो कुछ ऐसा डिजाइन यहां पर आपको मिल जाता है। इस बाइक में अगर आप 3D लोगो की बात करें तो एक्स्ट्रीम जो है वो आपको 3D में मिल जाएगा। स्टेल्थ का जो डिजाइन है जो लिखा हुआ है वो भी आपको 3D में ही देखने को मिल जाएगा। मैं इस लोगो को पकड़ करके आपको दिखा भी सकता हूं। थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि यार इस बाइक में इस कीक स्टार्ट पर थोड़ा सा रवर दे दिया गया होता। तो लोगों के पैर में यह चुपता ना अगर एक्सिडेंटली उनके पैर से चूट जाता तो यह उनके पैर में ज्यादा चोट ना पहुंचाता। बाकी हीरो का एच डिजाइन सिर्फ आपको इस इंजन के क्लच साइड पर लोगो लिखा हुआ मिल जाएगा। तो दुस्तों उमीद करते हैं कि आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी है अगर अच्छी लगी है तो प्रीजा लाइक ज़रूर कर देना। तुमको यही पसंद आई है। अरे ब्लू है वाइट है चलो ठीक है।